Welcome to Study Cave. इस वीडियो में आप class 12th की इंग्लिश के flamingo बुक का chapter 4 Rattrap की summary जानेंगे। अगर आपने अभी तक इससे पहले के चैप्टर्स की summary नहीं देखी है तो उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आप उसे भी देख सकते हैं। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। तो स्वीडिश लेखिका Selma Lagerlöf का जन्म 20 नवंबर 1858 को हुआ था। 1909 में साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीतने वाली पहली महिला थी। उनकी सबसे याद की जाने वाली किताब the wonderful adventures of Nils है। प्रारंभ में एक शिक्षिका 1895 में उन्होंने खुद को पूरी तरह से लेखन के लिए समर्पित कर दिया। उन्होंने कई किताबें लिखी जिनमें उपन्यास और कहानियों का संग्रह जैसे गोस्टा बर्लिंग की सागा, इनविजिबल लिंक्स और the miracle of the Antichrist शामिल है। बात करें Rattrap की तो एक समय एक व्यक्ति तार की बनी हुई चूहे पकड़ने की छोटी चूहेदानियां बेचता हुआ घूमता रहता था। वह इन्हें स्वयं बनाता था, किंतु उसका धंधा लाभदायक नहीं था, तो वह स्वयं को जीवित रखने के लिए उसे भीख मांगनी पड़ती थी तथा थोड़ी सी चोरी भी करनी पड़ती थी। उसके वस्त्र फटे हुए थे, उसके गाल धसे हुए थे, आंखों से भूख दिख सकती थी। उसका जीवन उदासी तथा एक रास्ता भरा था। उसका कोई साथी नहीं था। एक दिन उसे एक विचार सूझा कि पूरा संसार एक बड़ी चूहेदानी के अतिरिक्त कुछ और नहीं है। यह लोगों को धन एवं प्रसन्नता, भोजन तथा घर, गर्मी तथा वस्त्र भेंट करके उसी प्रकार चारा डालता है जैसे चूहेदानी में पनीर तथा सुअर का मांस हो। ज्यों ही कोई व्यक्ति प्रलोभित होकर इस ललचाने वाले चारे को छुएगा, वह चूहेदानी में बंद हो जाएगा और तब प्रत्येक बात समाप्त हो जाएगी। एक अंधेरी शाम को वह भारी कदमों से धीरे धीरे चल रहा था, तभी उसने सड़क के समीप एक छोटा सा भूरा कॉटेज देखा। उसने रात के लिए शरण मांगने के लिए द्वार खटखटाया। इसका स्वामी एक वृद्ध व्यक्ति था। उसकी पत्नी अथवा कोई बच्चा नहीं था। अकेलेपन में किसी ऐसे व्यक्ति को पाकर जिससे कि वह बातें कर सके, वह प्रसन्न था। उसने रात के अल्पाहार के लिए उसे हलवा तथा धूम्रपान की पाइप के लिए तंबाकू दिया। फिर उसने अपनी पुरानी ताश की गड्डी निकाली और सोने का समय होने तक अपने अतिथि के साथ खेल खेला। अपने समृद्धि के दिनों में स्वागतकर्ता रैमसजो आयनवर्स में खेती का स्वामी था। उसने भूमि पर काम किया था। अब वह शारीरिक परिश्रम नहीं कर सकता था। उसकी गाय उसे सहारा देती थी। यह असाधारण गाय मक्खन बनाने के कारखाने के लिए प्रतिदिन दूध दे सकती थी।
उसने अजनबी को बताया कि पिछले महीने उसे भुगतान में पूरे तीस क्रोनर प्राप्त हुए थे। खेतीहर ने अपने अतिथि को तीन मुड़े-तुड़े दस-दस क्रोनर के नोट दिखाए, जो उसने चमड़े के उस थैले से निकाले जो एक कील से खिड़की की चौखट में लटका हुआ था। अगले दिन दोनों व्यक्ति जल्दी उठे। भूस्वामी को अपनी गाय को दुहने की शीघ्रता थी तथा दूसरा व्यक्ति भी तब बिस्तर में नहीं पड़ा रहना चाहता था जबकि उसका स्वागतकर्ता जाग चुका हो। वे एक साथ कॉटेज छोड़ कर गए। भूस्वामी ने द्वार को ताला लगाया तथा चाबी अपनी जेब में रख ली। चूहेदानी वाले व्यक्ति ने अपने मेजबान को अलविदा तथा धन्यवाद कहा और चला गया। आधे घंटे के उपरांत चूहेदानी बेचने वाला व्यक्ति लौट आया। उसने खिड़की का शीशा तोड़ा, अपना हाथ भीतर डालकर थैले को लपक लिया।
This video is published by Study Cave.
उसमें से उसने धन निकाला और अपनी जेब में रख लिया। फिर उसने अत्यंत सावधानी से चमड़े के थैले को उसके स्थान पर लटका दिया तथा वहाँ से दूर चला गया। उसे अपनी चुस्ती पर प्रसन्नता महसूस हुई। फिर उसने महसूस किया कि उसे सार्वजनिक पथ पर और आगे चलने का साहस नहीं करना चाहिए। तो उसने जंगल का मार्ग पकड़ लिया। वह एक विशाल तथा भ्रमित करने वाले वन में चला गया। उसने महसूस किया कि वह वन के एक ही भाग में चक्कर काटे जा रहा था। उसने सोचा कि उसने स्वयं को शिकार फंसाने वाले चारे द्वारा मूर्ख बनने दिया तथा पकड़ा गया। सारा वन उसे एक अभेद्य कारागार प्रतीत होने लगा जिससे वह कभी बचकर निकल नहीं पाएगा। दिसंबर के कई दिन बीत चुके थे। अंधेरे ने खतरे तथा उसकी उदासी और निराशा को बढ़ा दिया। वह भूमि पर धंस गया क्योंकि वह बिल्कुल थक गया था। सभी उसे हथौड़े की चोटों की ध्वनि सुनाई दी। उसने अपनी सारी शक्ति एकत्रित की, उठ खड़ा हुआ तथा लड़खड़ाता हुआ ध्वनि की दिशा में चल पड़ा। वह लोहा पिघलाकर गढ़ने वाली एक भट्ठी के पास पहुँचा जहाँ लुहार मिस्त्री तथा उसका सहायक भट्टी के निकट बैठे प्रतीक्षा कर रहे थे कि कच्चा लोहा गर्म होकर तैयार हो ताकि वे इसे घन पर रख सकें। वहाँ कई ध्वनियाँ थी, जलता हुआ कोयला चटक कर टूटता था, आग में ईंधन झोंकने वाला लड़का काफी खनक के साथ फावड़े से लकड़ी का कोयला फेंकता था, जलप्रपात दहाड़ता था, तीव्र उत्तरी पवन ईंटों की टाइलों से बनी छत पर तेजी से वर्षा कर रही थी। इन सारे शोर के कारण लुहार ने यह ध्यान नहीं दिया कि एक व्यक्ति ने फाटक खोला था तथा लुहारखाने की भट्ठी में प्रवेश कर गया था जब तक कि वह व्यक्ति भट्ठी के पास ही न पहुँच गया।
लुहारों ने मात्र लापरवाही तथा उदासीनता से इस बिना बुलाए आने वाले की ओर निहारा जिसकी लंबी दाढ़ी थी, गंदे फटे कपड़े थे तथा उसकी छाती पर चूहेदानियों का एक गुच्छा लटक रहा था। फेरी वाले ने ठहरने की आज्ञा मांगी। बिना कोई शब्द कहे लुहार मिस्त्री ने सिर हिलाकर गर्वीली सहमति प्रकट की। तभी लोहे का स्वामी जो रैमसजो आयरन मिल का मालिक था, कारखाने के लुहारखाने में निरीक्षण हेतु अपने रात्रि दौरे पर आ पहुंचा। लोहे के कारखाने के स्वामी ने देखा कि गंदे फटे वस्त्रों में एक व्यक्ति भट्ठी के इतना समीप चला गया था कि उसके गीले चिथड़ों से भाप उठ रही थी। वह चलता हुआ उसके समीप पहुंचा तथा उसे अत्यंत ध्यानपूर्वक देखा। फिर उसने उसे निल्स ओल्फ पुकारा तथा आश्चर्य व्यक्त किया कि वह कैसा दिखता था। चूहेदानी वाले व्यक्ति ने रैमसजो के लोहे के कारखाने के स्वामी को पहले कभी नहीं देखा था तथा नहीं जानता था कि उसका नाम क्या है। उसने सोचा कि शायद लोहे का स्वामी अपने पुराने परिचित को दो एक क्रोनर फेंक दे। तो उसने उसे यह नहीं बताया कि वह गलती पर था। लोहे के कारखाने के स्वामी ने कहा कि उसे रेजिमेंट से त्यागपत्र नहीं देना चाहिए था। फिर उसने अजनबी से अपने साथ घर आने को कहा। आवारा घूमकर सहमत नहीं हुआ। उसने तीस क्रोनर के विषय में सोचा। लोहे के कारखाने के स्वामी के घर जाने का अर्थ होगा स्वयं को शेर की मांद में फेंक देना। लोहे के कारखाने के स्वामी ने यह मान लिया कि वह दयनीय वस्त्रों के कारण परेशानी महसूस कर रहा था। उसने कहा कि उसकी पत्नी एलिजाबेथ का देहांत हो चुका था, उसके पुत्र विदेश में थे तथा केवल उसकी सबसे बड़ी पुत्री उसके साथ थी। उसने अजनबी को अपने साथ क्रिसमस व्यतीत करने का निमंत्रण दे दिया। अजनबी ने तीन बार नहीं कहा। लोहे के कारखाने के स्वामी ने लुहार स्ट्रोम को कहा कि कैप्टन वॉन स्टाहले उस रात उसके साथ रुकना अधिक पसंद करता था। वह स्वयं अपने आप में हंसा तथा चला गया। आधे घंटे के उपरांत लुहारखाने के बाहर घोड़ागाड़ी के पहियों की आवाज सुनाई दी। लोहे के कारखाने के स्वामी की बेटी वहां आई, जिसके पीछे एक सेवक था जो बड़ा नर्म रेशों वाला ऊनी कोट उठाए हुए था। उसने अपना परिचय एडला विलमैनसन के रूप में दिया। उसने देखा कि वह व्यक्ति डरा हुआ था। उसने सोचा कि या तो उसने कुछ चुराया है अथवा वह जेल से बच निकला है। किंतु उसने उसे यकीन दिलाया कि उसे उसी प्रकार स्वतंत्र रूप से जाने की अनुमति होगी जैसे कि वह आया था। उसने उसे कैप्टन कहकर संबोधित किया तथा प्रार्थना की कि वह उनके साथ क्रिसमस की पूर्व संध्या पर रुके।
उसने यह इतने मैत्रीपूर्ण लहजे से कहा कि चूहेदानी विक्रेता उसके साथ जाने को सहमत हो गया। रोएंदार ऊनी कोट उसके चिथड़ों के ऊपर डाला गया तथा वह युवा महिला के पीछे घोड़ागाड़ी तक गया। रास्ते में फेरी वाले विक्रेता ने सोचा कि उसने उस व्यक्ति का धन क्यों लिया। वह चूहेदानी में बैठ गया था तथा कभी इससे बाहर नहीं निकल पाएगा। अगले ही दिन क्रिसमस की पूर्व संध्या थी। लोहे के कारखाने का स्वामी भोजन कक्ष में नाश्ते के लिए आया। उसने रेजिमेंट के अपने उस पुराने साथी के विषय में सोचा जिससे वह अचानक बिना किसी आशा के ही मिला था। उसने संतुष्ट महसूस किया तथा उसे भली प्रकार से भोजन कराने तथा कुछ सम्मानजनक काम देने की सोची। उसकी बेटी ने कहा कि पिछली रात उसने उसमें कोई भी ऐसी बात नहीं देखी जो यह दर्शाए कि वह एक शिक्षित व्यक्ति था। लोहे के कारखाने के स्वामी ने उससे धैर्य रखने को कहा तथा समझाया कि उसे स्वच्छ होने तथा वस्त्र पहनने दे, तब वह कुछ पृथक देखेगी। घुम्मकड़ के आचरण के ढंग घुम्मकड़ के वस्त्र त्यागते ही बदल जाएँगे। तभी अजनबी ने अच्छे दिखने वाला सूट, सफेद कमीज, माड लगा हुआ कॉलर वाला तथा सफेद जूते पहनकर प्रवेश किया। यद्यपि वह भलीभांति साफ सुथरा था तथा अच्छे वस्त्र पहने हुआ था, फिर भी लोहे के कारखाने का स्वामी प्रसन्न प्रतीत नहीं हुआ। उसने इस तथ्य को समझा कि पिछली रात उससे गलती हो गई थी। अब दिन के पूरे प्रकाश में उसे एक परिचित के रूप में समझना असंभव था। अजनबी ने दूसरे का स्थान लेकर छल करने का कोई प्रयास नहीं किया। उसने स्पष्ट किया कि उसका कोई दोष नहीं था। उसने एक निर्धन व्यापारी होने के अतिरिक्त कोई और बहाना नहीं किया था। उसने तो लोहे के स्वामी को उसे लुहारखाने में रुकने की आज्ञा देने को कहा था। वह अपने चिथड़े पहने कर जाने को तैयार था। अगले दिन लोहे के कारखाने का स्वामी तथा उसकी पुत्री जल्दी उठे ताकि वे गिरजाघर की प्रार्थना में जा सकें। वे वहाँ से दस बजे के लगभग घोड़ागाड़ी में चले। लड़की बैठी हुई थी तथा उसने सामान्य दिनों की अपेक्षा अपना सिर अधिक निराशा से कुछ ज्यादा झुका रखा था। गिरजाघर में उसे पता लगा कि लोहे के कारखाने के एक पुराने भूस्वामी को एक ऐसे व्यक्ति द्वारा लूट लिया गया था जो चूहेदानियां बेचता फिरता था। लोहे के स्वामी को भय था कि उसने अलमारी से चांदी के कई चम्मच चुरा लिए होंगे। जब वेगन सामने वाली सीढ़ियों के पास रुका तो उसने सेवक से अजनबी के विषय में पूछा। सेवक ने बताया कि अजनबी जा चुका था। वह अपने साथ कुछ भी नहीं ले गया था, किंतु कुमारी विलिमैनसन के लिए एक पैकेट क्रिसमस के उपहार के रूप में छोड़ गया था।
पैकेट खोलने पर उसने प्रसन्नता भरी एक छोटी सी चीख मारी। उसने एक छोटी सी चूहेदानी पाई तथा इसके भीतर तीन झुरीदार दस क्रोनर वाले नोट पड़े थे। उसे संबोधित करके लिखा हुआ एक पत्र भी वहां था। वह उसे एक चोर के द्वारा लज्जित नहीं होने देना चाहता था, अपितु कैप्टन की भांति व्यवहार करना चाहता था। उसने उससे प्रार्थना की कि वह यह धनराशि सड़क के पास वाले उस वृद्ध व्यक्ति को लौटा दे जिसने धन का थैला इधर-उधर घूमने वाले लोगों को ललचाने के लिए मांस के टुकड़े की भांति खिड़की की चौखट में लटका रखा था। चूहेदानी एक ऐसे चूहे की ओर से उपहार था जो इस संसार की चूहेदानी में फंस गया होता यदि उसे कैप्टन के पद पर तरक्की न दी गई होती, क्योंकि इस ढंग से उसे स्वयं को स्वच्छ करने की शक्ति मिली। तो यह चैप्टर यही समाप्त होता है। अगर अभी तक आपने स्टडी केव को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि आने वाली नोटिफिकेशन आपको मिल सके।